नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। आधार कार्ड पर आज भी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी रहेगी। बुधवार को ही सुनवाई में कोर्ट ने कहा कि समाज के हित में शुरुआत की गई सुविधाओं के बारे में सरकार की चिंता जायज है। सरकार का ये जानना जरूरी है कि वो सही लोगों तक पहुंच रही है या नहीं। आधार मामले में जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि राष्ट्रहित और निजता के अधिकार के बीच बैलेंस जरूरी है। चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा ने कहा कि अगर सरकार बिना किसी व्यक्ति की निजी जानकारी को किसी से साझा किए बगैर आधार कार्ड से सरकारी योजनाओं पर नजर रखती है तो इसमें क्या हर्जा है। आपको बता दें, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा था, राष्ट्रहित और निजता के अधिकार के बीच बैलेंस होना जरूरी है। हम आतंकवाद और हवाला के वक्त में जी रहे हैं, इसलिए निजता पर बैलेंस बनाना जरूरी है। इसी तरह की सूचनाएं गूगल जैसे प्राइवेट ऑपरेटर भी हासिल करते हैं। ये टिप्पणी उस वक्त की गई जब याचिकाकर्ता के वकील श्याम दीवान ने कहा कि आधार सिर्फ नागरिकों की इलेक्ट्रॉनिक मैपिंग है और ऐसा दुनिया में कहीं नहीं होता। नागरिकों को बिना सरकार की नजर में आए रहने का अधिकार है।
Hi, namaste. This is Neha Bagga and you're watching Glibs News.
या हाय, मैं हूं मनु पंजाबी, आपका दोस्त, आपका होस्ट। आप देख रहे हैं ग्लिप्स चैनल मेरे साथ। So keep watching, love you guys.
Hi, I'm Alok Narula.
और मैं हूं अंशु नरूला और आप देख रहे हैं ग्लिप्स।
आप देख रहे हैं Glibs News.